आपके भाड़े में से लगबग हर विपारी एक या दो परसेंट भाड़ा काट लेता है TDS कहके और उसके बाद में वो TDS आपके खाते में भी जवान नहीं होता है ये कहानी बहुत पुरानी है लेकिन आज की इस ग्राउंड रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे एक ऐसे ओपरेटर के बारे में जिसने TDS की कटोती को लेकर वहाँ पर पुलिस तक बुला ली और इसके बाद हम आपको ये भी बताएंगे कि TDS को लेकर आपके हक असल में हैं जिस ओपरेटर की मैं बात कर रहा हूँ उनका नाम है सुरिंदर कुमार पंजाब के रहने वाले हैं PB11CN7343 गाड़ी का नंबर है हर्याना के करनाल से चावला रोड लाइन्स है वहां से ये लोड लेकर गए थे अमरित सर पंजाब के अंदर जहां पर लोड लेकर गए उस थीठा गाड़ी वहां पर पहुंच गई अनलोड हो गई लेकिन जब भाड़ा देने की बात आई तो कुल भाड़े में से एक फिस्दी यानि के 270 पर काट कर बाकी का भाड़ा इनको वो देने लगे तब ओपरेटर ने वहां पर इसको लेकर अब्जेक्शन किया और उनसे स आवाल पूछे आप देखिए इस वीडियो क्लिप को जो यह TDS जो आप काट रहे हो यह ट्रांसपोर्ट के खाते में क्यों जाएगा यह गोर्मिंट रूल है यह आपका रूल है सर बोलिए एक बार बताई एक बार जो आप TDS काट रहे हो तो सर यह हम तो कर सकते हैं इस ची अब एक जो आप जो आहर गाडी से आप गोटाला कर रहे हो ना यह कूं अच्छा नहीं आई ए इस नोट गोटाला लाए यह घोटाला कहां टिपोजिट हो रहा है जब कट रहा है गाड़ी का ट्रांसपोर्ट के खाते में जा रहा है तो डिपोजिट क्या है यह 500 700 डेली ग आपका 10 केजी अगर वजन घट जाए तो आप उसका पैसा काटते हो 500 पे पर गाड़ी से आप क्यों काट रहे हो यह एरो प्लेन से लराम रिस्टर में सहाब का कहना है कि हम है सो गाड़ियों को ट्रीट नहीं करेंगे हम किसी एक ट्रांसपोर्टर के खाते में इसको डिपोज वो लगातार वाजिब सवाल उनसे पूछ रहे हैं कंपनी वालों से लेकिन वो अपनी अकड में कोई भी जवाब दे नहीं पा रहे हैं अकड है या फिर उनको यह भी पता है कि वो जो काम कर रहे हैं वो गलत है अगर तो वो टीडियस काट रहे हैं तब उनको वो बकाइद जमा करना चाहिए operator के account में तांके वो बाद में उसको मिल सके अगर नहीं तो फिर अगर वो नहीं जमा करवा रहे हैं तो फिर उनको काटने का भी कोई अधिकार नहीं है यहाँ पर एक बात आपको हम और बता दें जब सुरिंदर कुमार ने इस company के जो मुलाजिम थे वहाँ और उनसे बहस की इस बात को लेकर तो उन्होंने एक बड़ा अजीब जवाब दिया उनका कहना था कि डेली यहाँ पर सैंकडों गाडिया हैं जिनका भाड़ा हम देते हैं किस-किस गाड़ी का हम हिसाब रखेंगे हर किसी का अलग से TDS काट के हम जमान नहीं करवा सकते हैं इसलिए सारा जो TDS होता है हो हम किसी ना किसी ट्रांस्पोर्टर के हाते में राल देते हैं यह तो एक बहुत ही अजीब बात है और टोटल ही इलीगल बात है इसको लेकर ट्रांस्पोर्ट डीवी की टीम ने चावला रोड लाइन जो ट्रांस्पोर्ट कंपनी थी यहाँ से यह माल लोड हुआ था उनसे भी बात की तो उन्होंने बिल्कुल साफ मना कर दिया उन्होंने कहा कि ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ ना ही इसको लेकर हमारी कभी कोई बात चीत हुई है तो सरा सर सीधा-सीधा यह एक चोरी का केस है आपके भाड़े में से एक-दो परसेंट बिना वजा काटा जाता है और कहीं भी वो जमा नहीं करवाया जाता है। ऐसा ही लग रहा है कमपनी के एटिचूड से क्योंकि अगर होता वो सच में कटवा कर जमा करवाते तो इस तरह का वहार वहाँ पर नहीं होता। खेर हमने कंपनी से संपर करने भी कोशिश की लेकिन उनोंने हमारा फोन नहीं उठाया जब कंपनी वालोंने operator की बात नहीं सुनी तो उसके बाद उसने 100 नंबर पर फोन करके पुलिस को वहाँ पर बुला लिया इसके बाद आप company का रोब देखिये कि जो ये एरोपलेन राइस मिल्स है इसके अंदर घुसने के लिए पुलिस को पूरा एगहंटा लग गया अब यहाँ पर आप बात सोच रहे होंगे शायद कि जो उपरेटर है सिर्फ 270 रुपे के लिए उसने ऐसा क्यों किया लेकिन यह बहुत ही अच्छी बात यहाँ पर उपरेटर नहीं की है क्योंकि बात सिर्फ 270 रुपे की नहीं है अगर आप देखें कि एक साल में एक गाड़ी टोटल भाड़ा लगबग 25 से 30 लाख रुपे कठा कर लेती है उस 30 लाख रुपे का अगर हम एक फीशिदी भी मानें तो साल में 30,000 रुपे वो TDS के रूप में कटवा देता है कई जगा यह जो कटोती है वो 2 फीशिदी तक भी है यानि के 30 लाख का अगर भाड़ा पूरा साल में हुआ तो 60,000 रुपे की कटोती वपारियों ने कर ली जिसका एक भी पैसा उसे वापिस नहीं मिलता तो मुद्दा तो यह बहुत बड़ा है और इसके साथ ही अगर यह देख लें के एक गाड़ी मालक के पास 5 गाड़ियां हो तो यह रकम आप देखिए 1.5 लाख से लेकर 3 लाख रुपे तक बन जाती है तो TDS का यह जो मसला है वो निश्चे तोर पर बहुत बड़ा है तो इसके बाद हम आपको बताते हैं पहले तो स्टोरी में हुआ यह कि जब पुलिस आई तब उसके दवाब के चलते बिल्टी की जो कॉपी थी उसके उपर सिर्फ आप देख सकते हैं 273 पे काट कर लिख दिया गया लेकिन इसका भी असल में उपरेटर को फाइदा कुछ होने वाला नहीं है इसलिए आज हम बात कर लेते हैं कि TDS की यह जो कटोती है जो वपारी कर रहे हैं आप से उसका हल क्या है आपके हक क्या है इसको लेकर तो TDS को लेकर अगर हम income tax के नियमों की बात करें तो मोटे तोर पर दो कैटेगरीज है पहली कैटेगरी तो उन मालिकों की है जिनके पास 10 से कम गाडिया है और दूसरी कैटेगरी वो जिसमें गाडी मालिके पास 10 से जादा गाडिया है दोनों के लिए नियम जो है TDS के वो अलग-अलग है अगर आपके नाम पर 10 से कम गाडिया है तब आपका कोई भी TDS नहीं कट सकता है जी हाँ लेकिन उसके लिए सिर्फ वहाँ पर लड़ना ही काफी नहीं है या फिर पुलिस बुलाना ही काफी नहीं है उसके लिए आपको थोड़ा से काम करना पड़ेगा एक आप स्क्रीन के उपर देख सकते हैं यह declaration form है इसको plain paper के उपर ही देना है कोई इसको stamp paper नहीं चाहिए यह जो declaration form आप देख रहे हैं इसका link हम इसी वीडियो की description में दे रहे हैं आप वहाँ से इसको download करके इसकी 20-25 कॉपिया बना के रखें और यह काफी असान है आप अपने accountant से समझ सकते हैं जब भी आपकी गाड़ी माल लेकर जाए इसको भरना होगा आपको विपारी का नाम होगा आपका नाम होगा इसको भर ले इसके साथ में pen card की एक copy लगा दे तो जब भी विपारी आपका TDS काटने लगे तब उसको आप यह declaration form और pen की copy दे दे उसके बाद कोई भी विपारी जो है वो आपका TDS नहीं काट सकता है असल में होता यह है कि हम भी यह declaration form देते नहीं है pen card साथ में देते नहीं है और विपारी जो है उसको एक बहाना मिल जाता है आपका TDS काटने का वो बाद में जमा करवाता है नहीं करवाता है वो एक लगविशा है तो सबसे पहले आप समझ गए होंगे कि अगर 10 से कम गाडियां आपके पास है तो यह declaration form भरना है आपको plain paper है और साथ में pen card की copy लगा दीजिए आपका TDS से नहीं कटेगा अब बात कर लेते हैं कि अगर आपके पास 10 से जादा गाडियां है तो उस श्रेणी में भी आपको यह देखना होगा कि जो आपकी firm है वो proprietorship firm है आप अकेले ही उसके मालिक है तब आपका जो TDS है वो 1 फीसिदी कटेगा अगर आपने partnership firm बना रखी है या फिर private limited company है तब आपका जो TDS है वो 2 फीसिदी कटेगा अब माल लीजिए कि आपकी private limited company है और आपके पास 10 से जादा गाडियां है और आपका भी TDS विपारी ने काट लिया लेकिन वो बाद में जमा नहीं करवारा तो उस case में आप क्या कर सकते हैं वो भी आपको बताते हैं सबसे पहले आपको यह पता दें कि income tax act का section 271 का clause number H है उसके अंदर अगर कोई विपारी आपका TDS काट ले और जमा ना करवाए तो उसका 10,000 पैसे लेकर 1,000,000 रुपे तक का जुर्माना है जी हाँ यह बात आपक कौन इस पचड़े में पढ़ेगा लेकिन अगर हम एक दो बार इनकी complaint करें तो विपारी के host काने में आ सकते हैं अगर किसी की एक बार income tax में ऐसी complaint हो जाए तो दोबारा वो किसी operator के पैसे जल्दी जल्दी नहीं काटेगा होना तो यह चाहिए कि जो हमारी association लोकल लेवल प करेंगे आपके account में तो आपको उस quarter का wait करना होगा जो भी तिमाही चल रही है उसके अंत तक का time होता है company के पास जमा कराने का अगर तो उसने जमा करा दिया तो एक form होता है 26AS उसके बारे में आप अपने accountant यह chartered accountant से बात कर सकते हैं उसमें वो जमा हो जाता है आपको पता चल जाएगा जब भी वपारी ने आपका जो टीडियस कटा था वो जमा करवा दिया आपको पता चल जाएगा उस form के अंदर अगर तीन मीने बाद अगर उस quarter के बाद भी वो पैसे आपके form में जलकते नहीं है इसका मतलब उसने चोरी कर ली है तब आप सिंपल एक काम कीज इस एरिया के अंदर वो कमपणी रेजिस्टर है उस एरिया का income tax commissioner घुंडिया उसका email ID घुंडिया commissioner income tax का और उसे एक mail डाल दीजिये तमाम जो detail है उसमें लिख दीजिए कि इस तरह के मैं वहाँ पर जो है माल लेके गया था इतना मेरा भड़ा उन्होंने TDS कहके काट लिया है लेकिन वो TDS जमा नहीं करवाया गया है तो इस तरह की आप एक complaint Commissioner Income Tax को डाल दीजिए जो भी वपारी आपकी कटोती करता है लेकिन TDS जमा नहीं कराता है हमें पूरी उमीद है कि अगर देश के ओपरेटर थोड़े से इस बात को लेकर अवेर हो जाएं सबसे पहले तो यह कि अगर आपके पास दस से कम गाडिया है तब आपको सिंपल एक declaration देनी है और किसी भी हालत में आपको जो है अपना TDS नहीं कटवाना है और अगर आपको दस से जादा आपके बास गाडिया है तो हमने बताया आपको कि उस केस में अगर वो आपका TDS जमान नहीं करवाता है तो concerned जो commissioner income tax है उनके पास आप लिखित में complaint कर दें या फिर एक email के जरीए उनको complaint डाल दें इस जरीए अगर इस तरह का transport समधाय हमारा ये कोशिश करें तो निश्चे तोर पर हम ये जो एक बिमारी है एक ये जो scam है TDS के नाम पर पूरे जो trade में हो रहा है उससे बच सकते हैं अगर आपको लगता है कि ये जानकारी आपके लिए लाबकारी थाबित होगी तो इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें लाइक करें अपनी रा करें हमारा पेज और ट्विटर पर भी करें फॉलो ट्रांस्पोर्ट टीवी जानकारी लाबकारी